आए अब चलते हैं अपने इस चैप्टर के लास्ट न्यूमेरिकल 8.10 की तरफ। Find the temperature of a water after passing 5 gram of steam at 100 degree Celsius through 500 gram of water at 10 degree Celsius. ठीक है जी, आपके पास स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर भी गिवन है और latent heat of vaporization भी गिवन है। आपने इसके अंदर टेम्परेचर ऑफ दी वाटर को फाइंड करना है। आपके पास दो डिफरेंट हमारे पास मैसेज गिवन है, स्टीम का भी और वाटर का भी। हमने इन दोनों को आपस में ऐड करना है, स्टीम की अलग हम स्पेसिफिक हीट निकालेंगे और वाटर की अलग। आए इसको हम फाइंड करते हैं। आपके पास जो मैस ऑफ द स्टीम है इसको मैं एम वन से कहता हूँ। मैस ऑफ द स्टीम जो आपके पास, मैं इसको एम वन कहता हूँ, जो कि 5 ग्राम के इक्वल है और ये इक्वल होती है 0.005 किलोग्राम के इक्वल। ठीक है जी, और इसमें जो टेम्परेचर है जिसको मैं टी वन कह देता हूँ, यानी कि temperature of the steam, temperature of steam जो आपके पास टी वन, वो मेरे पास है 100 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, आपके पास जो मैस ऑफ वाटर है वो है आपके पास 500 ग्राम और इसको मैं एम टू कह देता हूँ और ये इक्वल होगा 0.5 किलोग्राम के इक्वल। और इसी तरह जो टेम्परेचर ऑफ दी वाटर है वो मेरे पास टी टू और ये इक्वल होगा 10 डिग्री सेल्सियस के। ठीक है, आपको स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी वगैरह हमें पता है कि specific heat capacity C given है 4200 और एच वी आपके पास गिवन है 2.26 into ten to raise power six joule per kilograms. ठीक है, आपने इसमें फाइंड क्या करना है, आपने इसमें फाइनल टेम्परेचर यानी कि टी थ्री को फाइंड करना है। अब टी थ्री को फाइंड करने के लिए आपने दो चीज़ें निकालनी है, एक तो latent heat lost by the steam और जो हीट गेन बाय वाटर है उन सारों को फाइंड करना है। तो आए पहले स्टीम को हम फाइंड करते हैं, यानी कि जो latent heat lost by steam है वो इक्वल है Q one is equal to M into H V के, और एम है मेरे पास 0.005 इंटू एच वी। एच वी आपके पास कितना गिवन है 2.26 into ten to raise power six. जब आप इनको आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आता है 11,300 जाउल्स के इक्वल। ये वो है जो heat lost by the steam है। अब आपने heat lost steam to attain the final temperature को फाइंड करना है, यानी कि आपने heat lost by steam to attain final temperature वो क्यू टू के इक्वल है और वो इक्वल होगी एम सी डेल्टा टी के। ठीक है, एम आपके पास है 0.005, सी है आपके पास 4200 और डेल्टा टी इस केस में हमारे पास फाइनल माइनस इनिशियल है, जो कि हमारे पास फाइनल टेम्परेचर है टी थ्री, तो ये इक्वल होगा 100 माइनस टी थ्री के, 100 माइनस टी थ्री।
मैं आपको इसको इस पेज पे करता हूँ कि ये इक्वल होगा zero point zero five, zero point zero zero five into forty two hundred into hundred minus T three, ठीक है। जब आप फोर्टी टू हंड्रेड को ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये इक्वल आ जाएगा ट्वेंटी वन हंड्रेड और hundred minus T three, hundred minus T three ही लिखा रहेगा, जो कि मेरे पास क्यू टू के इक्वल है, ठीक है। अब मैं इसमें आखिरी चीज़ फाइंड करने लगा हूँ जो कि है हीट गेंड बाय वाटर, और एट द एंड आपने इनको आपस में सबको ऐड कर देना है। हीट गेंड बाय वाटर वो मेरे पास इक्वल है क्यू थ्री के, और क्यू थ्री इक्वल होता है मेरे पास एम सी डेल्टा टी के। इसके अंदर हमारे पास जो डेल्टा टी है वो वही है और सी की वैल्यू भी वही है ऑलमोस्ट। तो मेरे पास zero point five into forty two hundred into T three minus ten आ जाएगा, ठीक है। और ये इक्वल होगा twenty one hundred T three minus ten के इक्वल। अब आपने जो according to the law of heat exchange है वो क्या है, देखें लॉ ऑफ हीट एक्सचेंज हमने इस चैप्टर में पढ़ा तो नहीं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये होता है कि heat lost by steam, heat lost by steam जो है वो इक्वल होती है हीट गेंड बाय वाटर के, हीट गेंड बाय वाटर के, यानी कि जो हीट स्टीम हमें लॉस्ट करेगी वो ही हीट गेन होगी वाटर के अंदर। तो हीट लॉस्ट बाय स्टीम में मेरे पास क्यू वन और क्यू टू थे और हीट गेन बाय वाटर में मेरे पास क्यू थ्री थे, तो यानी कि Q one plus Q two equal to Q three आ जाएगा। अब हमने इनकी वैल्यू जस्ट इसमें पुट करनी है। क्यू वन की वैल्यू मेरे पास आई थी eleven thousand three hundred, Q two की वैल्यू आई थी मेरे पास twenty one hundred into hundred minus T three, और क्यू थ्री की वैल्यू आपके पास आई हुई है twenty one hundred T three minus ten. और जब आप इनको मल्टीप्लाई करते हैं तो ट्वेंटी वन हंड्रेड को जब आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा ट्वेंटी वन हंड्रेड के बाद दो ज़ीरो और ऐड कर दें, और ये जब टी थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो minus twenty one hundred T three is equal to twenty one hundred T three. जब ये टेन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये होगा माइनस ट्वेंटी वन थाउजेंड। अब इसको उठा के इधर ले आएंगे और इस माइनस वाले को उठा के हम इधर ले जाएंगे, तो हमारे पास ये इक्वलेंट टू आएगा eleven thousand three hundred plus twenty one hundred. इसको मैं इस पेज पर कर देता हूँ कि zero point zero zero five into forty two hundred into hundred minus T three. जब zero point zero zero five forty two hundred से मल्टीप्लाई होता है तो इसका आंसर आता है ट्वेंटी वन और ये हंड्रेड माइनस टी थ्री हो जाएगा। अच्छा, अब इसके बाद हमने heat gained by water find करना है। अब Heat gained by water, heat gained by water को मैं क्यू थ्री से डिनोट कर रहा हूँ और ये इक्वल है एम सी डेल्टा टी के। एम है इसके अंदर 0.5 क्योंकि 500 ग्राम था वाटर, और सी आपके पता है इसकी 4200 है, और टेम्परेचर जो है डेल्टा टी वो टी थ्री माइनस टेन होगा। जब इनको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 2100 आ जाएगा और टी थ्री माइनस टेन होगा। अच्छा, इसमें बस जो लास्ट चीज़ आपने देखनी है वो लॉ ऑफ हीट एक्सचेंज है। हमने लॉ ऑफ हीट एक्सचेंज इस चैप्टर में नहीं पढ़ा, लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि लॉ ऑफ हीट एक्सचेंज है क्या, कि heat lost by a steam is equal to heat gained by water. ठीक है, तो हीट लॉस्ट बाय स्टीम में हमारे पास जो है क्यू वन और क्यू टू शामिल हैं। अब ये मेरे पास क्यू टू निकली थी, ठीक है, तो अब मैंने क्या करना है कि Q one plus Q two ये इक्वल हो जाएगा क्यू थ्री के। तो क्यू वन मेरे पास है जी 11,300 प्लस 21 इंटू हंड्रेड माइनस टी थ्री, और क्यू थ्री आपके पास 2100 इंटू टी थ्री माइनस टेन। जब आप इनको मल्टीप्लाई करते हैं तो 21 जब 100 के साथ मल्टीप्लाई होगा तो 2100 minus 21 into T three is equal to 2100 T three और माइनस 21,000। अब ये 21,000 इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा और ये 21 टी थ्री राइट साइड पर आएगा तो प्लस हो जाएगा। आए इनको करते हैं प्लस, 11,300 plus 2100 plus 21,000 is equal to 2100 T three और ये इधर आएगा तो प्लस 21 टी थ्री। जब 2100 में 21 को हम ऐड करेंगे तो ये इक्वल हो जाएगा 2121 टी थ्री के, और ये सारी की सारी टर्म जो है ये इक्वल आएगी 34400 के। ठीक है, हमने एक्चुअली इसमें फाइनल टेम्परेचर टी थ्री को फाइंड करना था, तो हमारे पास जो राइट साइड पर टर्म टी थ्री से मल्टीप्लाई हो रही है वो लेफ्ट साइड पर आकर डिवाइड हो जाएगी, यानी कि T three is equal to three four four double zero divided by two one two one, और यूँ मेरे पास जो टेम्परेचर टी थ्री है वो 16.2 डिग्री सेल्सियस के इक्वल आ जाएगा। तो यूँ आपने देखा कि कैसे हमने टोटल हीट को फाइंड किया, जिसमें हमने हीट लॉस्ट बाय स्टीम को फाइंड किया और हमने उसको लेबल किया क्यू वन और क्यू टू से, और हमने हीट गेन बाय वाटर को फाइंड किया जिसको हमने लेबल किया क्यू थ्री से, और हमने लॉ ऑफ हीट एक्सचेंज के जरिए Q one plus Q two को इक्वल कर दिया क्यू थ्री के। ठीक है, तो हमने इसके ज़रिए टेम्परेचर टी थ्री यानी कि फाइनल टेम्परेचर फाइंड कर लिया। आई होप आपको ये न्यूमेरिकल अब समझ आ गया होगा और जितने भी हमने इस चैप्टर में न्यूमेरिकल किए हैं सारे समझ आ गए होंगे। इंशाल्लाह see you in the next video with a new chapter. Until then, this is Irtaza from tutoria.pk.